हेलो प्रेंट्स है तो आज हम प्लांट पैथोलोजी के बांट डीजिज और पोटेटो के बारे में रहता है सबसे पहले हमें यह देखना है कि हमें क्या-क्या पड़ना है दो तीन लाइन इंट्रोडेक्शन इसके बारे में लिखेंगे इसके बारे में लिखेंगे कौन सा और इसके बारे में जानेंगे और फिर डीजिज साइकल यानि कि यह प्रोसेस कंटिन्यू कैसे रहता है उसके बारे में और फिर लास्ट में हम इसे कैसे कंट्रोल करेंगे यानि कि कंट्रोल मेजर्मेंट के बारे में जानेंगे तो सबसे पहले हम बाट डिजिज और पोटेटो के इंट्रोडेक्शन को देखते हैं सबसे पहले इसको डाइग्राम देखिए यह जो है यह हुआ हमारा बाट्स और यह हुआ टीवर पोटेटो का टीवर तो देखते हैं, सबसे पहले हम इसके इंड्रोडेक्शन में चलते हैं, तो यहां एक बहरी डिस्ट्रेक्टिव डिजीज को है और पोटेटो, यानि कि पोटेटो में यहां बहुत ही डिस्ट्रेक्टिव डिजीज है, देखो, जितना भी हम प्लाण पैथोलोजी में पढ़े तो यहां पर डिख देनगे을p Sबसे पहले बाड डिजी उफ पोटेटो सबसे पहले इसकरवर्ड नोटिस्ट किया था हंगरी में in 1895 कब हंगरी में 1895 में यह डिजी सबसे पहले देखा गया था और आज यह लगभग पूरे दुनिया में फ्ला हुआ है बाट डिजिज जफ़ पोटेटो इंडिया में सबसे पहले यह नोटिस्ट नीशौ बामन में दाज़ुलिंग में किया गया था दाज़ुलिंग बेश्यजिक बंगाल में है कब नीश हुआ बामन में अब हम इसके डीजीज्ट स्टम्स के ओर चलगे। कि यह जो डीजीज है वह अपियर करेगा इन अंडर ग्राउंड पार्ट्स ऑफ द प्लांट यानि कि जो ट्यूगर प्लांट होगा उसके अंडर ग्राउंड यानि कि स्वैल के अंदर बाले एरिया में आप पाया जाएगा एक सेप्ट यानि कि यह रूट और बेसर पार्ट यह रूट निकले नहीं कि यहां से यह सब जो रूट है इसमें यह रूट नहीं होगा और नहीं इसके जो बेसल अंडर में इसफें यह के वर डीजीज आँ वहा ट्यूबर पहीं इसका साइज बढ़के ट्यूबर से भी तूबर से फीर हो जाता है लेकिन enschषा नहीं हैं कभी नगी होता है संकाइट्रियम इन्डो बियो तिक या दोम यालад जै जो फंजाई है वह योई फन्य लेइट है य। यू नूप्ली अरण थेने जो है व्द करे journeys पोटन करेंका लिए फोर्म करेंगा इन देडाट्र प्जशिंद में अब आप में करेगा оз dispers फॉनिंट मिकीक। सिनकाइटेम इंडो-bkrä minutes कम के डिजी साइकल या फिर लाइफ साइकल करते हैं उसमें चलते हैं तो 1967 या य्णि जूवस्पुर्च जो है यानि कि पैथोजिन का सिनकाइट्र मिन्डो बाईटिकम नूकलियस का है यानि कि इसमें जो कहते हैं हाइपी और माइसीलियम अपसेंट रहेगा क्योंकि यहां केवल एक ही सेल कायब बना हुआ है यह जब स्प्रिंग सीजन यानि की फेवरेबल कंडिशन इस जूवस्पोर को मिलेगा तो वह पोटैटो के ट्यूबर के हुष्ट सर्फ मतलब पोटैटो के ट्यूबर जो है उसके इपिडर्मल लेयर पे यह अटाइच होगा और अपना यह जो फ्लेजेला है वह बिध्ड्राव करेगा यानि की छोड़ देगा उसके बाद यह जो जूवस्पोर है पनिट्रेट करेगा इन्टू धा फोस्ट शेल और फोटै्टिक करने के बाद यह पूरी तरह से उसके ćा अनधर चला जाएगा उ वहँआ से ऑज्चरोड़ दिन्यूट्रिएंट इन्ट सैल इसके सैल से या पी इसके आसपास के या न्यूट्रियंट्रिएंट अब्ज़र करके अपना साइज इंक्रीज करेगा साइज इंक्रीज करते करते यह डबल लेड़ बाल का डेवलप्मेंट करेगा यह जो जूआ स्पोर है वह अब डबल लेड़ बाल बनाएगा और यह डबल लेड़ बाल को हम समर स्पोर करते हैं यहां समरस्पोर जिस सेल में पेनिट्रेट क्या उसमें लोवर हाफ में पर्जयर्ट होगा यहां पर्जयर्ट ओगा और वह ही अपना डिवलप्मेंट चालूद रखेगा यहां जो समरस्पोर है उसके प्रोटो प्लास्ट ऑबर ट्रानस्फॉर्म्ड हो जाएंगे with the nucleus into the vesicle, vesicle में यह transformed हो जाएंगे, इसके जो nucleus है, यह nucleus जो है, अब जो vesicle बनाया है, उसके nucleus mitotic division करके, कौन सा division, mitotic division करके, यह लगभग 32 nuclei का structure बनाएगा, इस structure को हम prosaurus कहेंगे, यानि कि 32 nuclei यहां form किया है, यह समरस्पोर, अपना nucleus जो transform किया था, with protoplast into the vesicle form में, और उसके nucleus, यानि कि vesicle के जो nucleus है, over mitotic division करते, 32 nuclei का formation किया, इस structure को यानि कि 32 nuclei फोर्म किया था, उस structure को अब हम prosaurus कहेंगे, यह prosaurus, लगभग 5 से 9 segment में तूटेंगे, इस तरह, पांच से 9 segment, और इस structure को हम सुराई कहेंगे, अगर यह किवल एक होगा, तो सोरस, लेकिन हम multi है, इसलिए हम सुराई लिखेंगे, प्लूरल कर देंगे, अगर condition favorable है, यानि कि अभी भी, a spring season है, तो यह सोराई, जू अस्पुरेंजियम में develop करेगा, जू अस्पुरेंजियम में, या फिर समर अस्पुरेंजियम भी इसको कह सकते हैं, या समर अस्पुरेंजियम जो है, लगवग इसके जो nucleus अभी divide कर रहे थे, वह लगातार regular divide करते करते, लगवग 200 से 300 nuclei form करेगा, और मेटामोर्फोज कर जाएगा, जितने भी nucleus हैं, उसके protoplast मेटामोर्फोज करके, सिंगल जू अस्पुर बनाते जाएगा, यानि एक nucleus एक जू अस्पुर बनाएगा, इसी तरह एक जू अस्पुरेंजियम में लगवग 200 से 300 जू अस्पुर बनेंगे, और फिर यह process continue करे जाएगा, यह हुआ asexual, लेकिन जैसे ही, यानि कि एक favorable condition में होता था, unfavorable हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पे, यह जो spring season हो करके, summer season आ जाए, तो उस case में एह जो सोराई है, वह जू अस्पुरेंजियम के जगा है, गेमिटेंजियम का formation करेगा, यह गेमिटेंजियम गेमिट् प्लाजमोगेमि करके करेंगे, उसके बाद उसके nucleus का fusion होगा, जिससे जाएगोट का formation होगा, यह जाएगोट, पेनिट्रेट करेगा, होश्ट सेल में, यानि कि पोटैटो के ट्यूवर में ही, यह पेनिट्रेट करेगा, और फिर उसके बाद यह दो से ज्यादा, मतलब कि त इन लेड का बाल बनाके यह तब तक इंतेजाद करेगा, जब इसका condition favorable ना आजाए, जब यह से ही condition favorable आएगा, तो यह जो रेस्टिंग अस्पुरेंजियम है, वह active हो जाएगा, और उसके nucleus मियोटिक डिवीजन करके, यहां मियोटिक डिवीजन होगा, और उसके बाद अब यहां बिंदर अस्पुरेंजियम यहां फिर रेस्टिंग अस्पुरेंजियम जो है, उसके nucleus मेटामोर्फोज करके, जुआ स्पोर्स का formation करेंगे, यह process continue रहेगा, तो अब हम इसके notes देखते हैं, पर हस्ँियम थाने Neo035 स्षासे प्रेंगे, यहां असर रेस्टिंगेरल यह है, यहां असर चाने करेंगे,। भाल्गर हैं, और भीक्षेगर सहीं करेंईगा १राफव 6 прошहाओं इसके प्लाफ़ 23 से अस्च्चर हैं।